Examtop education में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम फिर से आपके सामने एक और चैप्टर लेकर हाजिर हुए हैं और यह chapter 1 है कक्षा 10th का Geography का, जिसका नाम है Sansadhan और Vikas. अभी तक हमने जो वीडियो बनाई थी वो उसका मतलब इस चैप्टर का पहला पार्ट था। अभी तक इस वीडियो में हमने स्वामित्व के आधार पर, किसके आधार पर, स्वामित्व के आधार पर sansadhanon का पढ़ा है। अब हम पढ़ेंगे Vikas के स्तर के आधार पर Sansadhan. Vikas के स्तर के आधार पर sansadhanon को चार भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में। और इन चार भागों को अब हम पढ़ने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आता है संभावी Sansadhan. कौन सा Sansadhan? संभावी। तो ऐसे Sansadhan जो किसी प्रदेश में विद्यमान होते हैं, यानी जो किसी प्रदेश में क्या होते हैं, उपलब्ध होते हैं, लेकिन अभी तक इनका क्या नहीं किया गया, उपयोग नहीं किया गया है। उदाहरण के तौर पर बताया कि भारत के पश्चिमी भाग, भारत के पश्चिमी भाग में कौन कौन आ गया? आ, गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, तुम्हारा महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटक आ गया। तो ये क्या है? पश्चिमी भाग है। गोवा भी इसमें आ गया। तो ये क्या इसके पश्चिमी भाग है। लेकिन भारत के पश्चिमी भाग, भाग के विशेषकर कौन कौन से स्टेट? राजस्थान और गुजरात। यहाँ पर बहुत मात्रा में सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा उपलब्ध है, लेकिन क्या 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 हुआ है कि अभी तक इनका प्रयोग नहीं किया गया है, ठीक तरह से प्रयोग नहीं किया गया है। और ये Sansadhan बहुत अधिक मात्रा में कहाँ पर? राजस्थान और गुजरात में, लेकिन इनका सही ढंग से Vikas नहीं हुआ है। इसलिए जो है ये क्या है, एक संभावी Sansadhan है, यानी कि आने वाले समय में इनका जो है प्रयोग किया जा सकता है ऊर्जा के रूप में। तो आगे देखते हैं दूसरा पार्ट क्या है, दूसरा क्या है। तो दूसरा है viksit Sansadhan. कितना, कौन सा है viksit Sansadhan? जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि जो Sansadhan है Vikas के स्तर के आधार पर उनको चार भागों में बांटा गया है। इससे पहले हमने संभावी Sansadhan पढ़ा था और अब हम पढ़ रहे हैं viksit Sansadhan. तो वे Sansadhan जिनका सर्वेक्षण किया जा चुका है, यानी कि जिनके बारे में पता पता किया जा चुका है, इनके उपयोग की गुणवत्ता भी पता की जा चुकी है, यानी कि इनका क्या उपयोग हो सकता है, और इनकी मात्रा भी क्या की जा चुकी है, निर्धारित किया जा, की जा चुकी है, यानी कि ये कितनी मात्रा में उपलब्ध है इस बारे में भी पता लगाया जा चुका है। Viksit Sansadhan कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? Viksit Sansadhan. तो ऐसे Sansadhan जिनका सर्वेक्षण हो चुका हो, जिनकी गुणवत्ता के बारे में पता किया जा चुका हो, जिनकी मात्रा भी निर्धारित की जा चुकी है, उनको बोला बोला जाता है क्या? Viksit Sansadhan. तो viksit Sansadhan क्या बात क्या होते हैं, जिसमें तीन बातें आती हैं। नंबर एक, सर्वेक्षण हो चुका हो, क्या सर्वेक्षण, दूसरा गुणवत्ता, और तीसरा क्या है, मात्रा। तो जब ये तीन बात होगी किसी Sansadhan के साथ तो समझ लिया जाएगा वो कैसा Sansadhan है, वो एक viksit Sansadhan होगा। कैसा Sansadhan? Viksit Sansadhan होगा।
ठीक है, तो आपको विकसित Sansadhan में तीन बातें याद रखनी है। सर्वेक्षण किया चुका हो किसी भी Sansadhan, जिस Sansadhan का सर्वेक्षण हो चुका है, गुणवत्ता के बारे में पता किया जा चुका है या और उसकी मात्रा के बारे में पता किया जा चुका है, तो वो विकसित Sansadhan कहलाएगा। क्या कहलाएगा? विकसित Sansadhan कहलाएगा। sansadhanon का Vikas प्रौद्योगिकी यानी कि टेक्नोलॉजी और उनकी संभाव्यता के स्तर पर निर्भर करता है। क्या कह रहा है? जो sansadhanon का जो Vikas हो, होता है तो किस पर निर्भर करता है? एक तो टेक्नोलॉजी पर और एक संभाव्यता यानी कि वो कितना मौजूद है उस पर निर्भर करता है। अब आता है तीसरा पार्ट, भंडार। क्या? भंडार। तो अभी तक हमने दो पढ़े थे, अभी तीसरा है पर्यावरण में उपलब्ध वे पदार्थ जो मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकते हैं, यानी कि ऐसे पदार्थ जो मानव की आवश्यकताओं को क्या कर सकते हैं, पूरा कर सकते हैं या मानव के काम आ सकते हैं, लेकिन उपयुक्त प्रौद्योगिकी के अभाव में उसकी पहुंच से बाहर है। उसकी पहुंच से बाहर का मतलब, कहने का मतलब यह है कि प्रौद्योगिकी हमारे पास ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है जिसका, जिसकी वजह से हमने उसका क्या किया है, प्रयोग किया है, यानी कि उसका अभी तक प्रयोग नहीं हो पाया है। ठीक है, भंडार में शामिल है। तो क्या कह रहा है कि ऐसे पदार्थ जिन जो हमारी आवश्यकता को पूरा कर सकते हैं या मानव की आवश्यकता को पूरा कर सकते हैं, लेकिन उपयुक्त प्रौद्योगिकी ना होने के कारण ये हमारी पहुंच से क्या है, बाहर है। जैसे कि हमें पता है कि जल होता है और जल में क्या है, दो गैसें होती है, एक तो क्या होती है ऑक्सीजन और एक होती है हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन को माना जाता है कि आने वाला क्या है, हमारे भविष्य का ईंधन है, लेकिन हमारे पास ऐसी प्रौद्योगिकी नहीं है जिसकी वजह से हम हाइड्रोजन को एक ऊर्जा के रूप में प्रयोग कर सकें। ऐसी हमारे पास क्या नहीं है, प्रौद्योगिकी नहीं है या टेक्नोलॉजी नहीं है जिसकी वजह से अभी तक इसका प्रयोग नहीं हो पाया है। तो इसलिए इसको किसमें माना गया है, भंडार का Sansadhan माना गया है। हाइड्रोजन ऊर्जा का एक मुख्य स्रोत बन सकता है, लेकिन इस उद्देश्य से इसका प्रयोग करने के लिए हमारे पास क्या नहीं है, तकनीक नहीं है। क्या नहीं है, तकनीक नहीं है। तो इसलिए क्या है, इसे भंडार Sansadhan के रूप में रखा गया है। अब आता संचित कोष। संचित जैसे कि उसका मतलब होता है जमा, ठीक है, जो हमारे पास भंडार है। अब आगे देखते हैं, यह Sansadhan भंडार का ही एक तरह का हिस्सा होता है जिन्हें उपलब्ध तकनीक ज्ञान की सहायता से प्रयोग में लाया जा सकता है। यानी कि हमारे पास ऐसी तकनीक होती है जिनसे इनका प्रयोग किया जा सकता है, लेकिन इनका उपयोग अभी आरंभ नहीं हुआ है। क्या है, हमें पता लग चुका है कि हमारे पास ऐसा Sansadhan है जिसका हम भविष्य में उपयोग कर सकते हैं, और तकनीक का भी पता लग चुका है कि भाई इस तकनीक से प्रयोग किया किया जा सक, जा सकता है, लेकिन अभी हमने इसके प्रयोग को शुरू नहीं किया है। इनका उपयोग भविष्य में आवश्यकता की पूर्ति के लिए किया जा सकता है, तो इन्हीं को संचित कोष कहा जाएगा। जैसे कि बोला गया, नदियों के जल को विद्युत पैदा करने में प्रयोग किया जा किया जा सकता है। वैसे तो नदी के जल को अब विद्युत पैदा करने के लिए प्रयोग किया जाने लगा है, डैम बनाए जा रहे हैं, डैमों के माध्यम से जो है बिजली प्रयोग बनाई जा रही है। वर्तमान समय में इसका उपयोग सीमित पैमाने पर हो रहा है। किस पैमाने पर होता है? सीमित पैमाने पर, अधिक मात्रा में नहीं हो रहा, सीमित पैमाने पर। एक सीमा के अंदर रहते हुए बिजली बनाई जा रही है। चाहे तो हमारे पास बहुत अधिक मात्रा में पानी है और बहुत अधिक मात्रा में हम जो है बिजली का उत्पादन कर सकते हैं पानी के द्वारा, लेकिन हम इसका जो है सीमित मात्रा में पानी का, सीमित मात्रा में ही बिजली का उत्पादन कर रहे हैं पानी के द्वारा। इस प्रकार बांधों में जल, वन आदि संचित कोष है। क्या इस प्रकार बांधों में क्या जल, वन आदि संचित कोष है। बांधों में जो जल है वो भी वो भी क्या एक संचित कोष है, और हमारे पास जो वन मौजूद है वो भी क्या है हमारे पास संचित कोष है, जिनका भविष्य में उपयोग किया जा सकता है। अभी अभी भी जो है इनका उपयोग किया जा रहा है, लेकिन कम मात्रा में किया जा रहा है, यानी कि एक सीमा में रहकर। कैसे, किसमें रहकर? एक सीमा में रहकर इनका प्रयोग हो रहा है। आगे देखते हैं sansadhanon ka Vikas. किसका विकास? sansadhanon ka Vikas. अब देखो जो Sansadhan होता है, हमें पता है कि हमारे पास जो Sansadhan है वो क्या है, एक सीमित मात्रा में। तो सीमित मात्रा में प्रयोग होने, होने के कारण हमें इन sansadhanon का जो है बड़े सोच समझ कर प्रयोग करना चाहिए। आगे देखते हैं sansadhanon ka Vikas के विषय में। Sansadhan जिस प्रकार मनुष्य के जीवन यापन के लिए अति आवश्यक है, यानी कि कोई भी मनुष्य है, मनुष्य के जीवन जीने के लिए Sansadhan क्या है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस प्रकार जीवन की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए भी महत्वपूर्ण है। क्यों, किसके लिए? जीवन में जो गुणवत्ता है, जीवन की जो अच्छा जीवन जीने के लिए sansadhanon की हमें आवश्यकता पड़ती है। तो जीवन की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए भी हमें किसकी आवश्यकता पड़ती है? sansadhanon की। ऐसा माना जाता है कि Sansadhan प्रकृति की देन है। क्या है Sansadhan? क्या है, किसकी देन है? प्रकृति की देन है, जिसकी वजह से मानव ने इनका अंधाधुंध प्रयोग किया है। क्या करा है? अंधाधुंध, जैसा मर्जी इसका प्रयोग करा है। किसका? sansadhanon का। मानव सोचता है, मनुष्य सोचता है कि जो है प्रकृति की देन है तो और मिल जाएगा, तो इसकी वजह से sansadhanon का जो है लोगों ने अत्यधिक मात्रा में प्रयोग करा है और जैसा मर्जी प्रयोग करा है, जिससे कई समस्या पैदा हो गई है। नंबर एक, कुछ व्यक्तियों के लालचवश sansadhanon का ह्रास हुआ है। क्या करा है? कुछ व्यक्ति ऐसे हैं जो लालची होते हैं, जिनकी वजह से sansadhanon की, sansadhanon में क्या ये कमी आई है। वो sansadhanon को क्या कर लेते हैं, इकट्ठा करके रख लेते हैं और केवल अपने प्रयोग के लिए ही इसका इस्तेमाल करते हैं, जिससे sansadhanon में क्या ये कमी आई है। Sansadhan समाज के ही के कुछ ही लोगों के हाथ में आ गए हैं, जिससे समाज दो हिस्सों में बढ़ गया है। नंबर एक अमीर और दूसरा गरीब। तो क्या कह रहा है, Sansadhan कुछ ही हाथों के कुछ ही हाथों के पास रह गया है या कुछ ही हाथों में चले गया है, जिसकी वजह से जो Sansadhan Sansadhan है और वो एक तो उसका क्या हुआ, ह्रास हुआ, दूसरा समाज दो भागों में बढ़ गया, एक गरीब और एक अमीर। आगे देखते हैं, sansadhanon के अंधाधुंध शोषण से कई सारी समस्या और पैदा हो गई है। अब इसने बोला है कि जो है क्या क्या समस्या पैदा हुई है, तो नंबर एक तो हमने बता दिया कि भाई कमी आई है, दूसरा बता दिया कि इससे अमीरी गरीबी खाई बढ़ी है, तीसरा हम बता सकते हैं कि इससे क्या है, इनका अंधाधुंध प्रयोग करने से भूमंडलीय तापन बढ़ा है। क्या बढ़ा हुआ है? भूमंडलीय तापन बढ़ गया है। भूमंडलीय तापन का मतलब क्या है कि जो पृथ्वी है, पृथ्वी के तापमान में क्या आई है, वृद्धि आई है, तो इसी को भूमंडलीय तापन कहा गया है, जिसे हम ग्लोबल वार्मिंग के नाम से भी जानते हैं।
और इससे क्या हुआ, ओजोन परत अवक्षय हुआ है। जो ओजोन परत है पृथ्वी के ऊपर, पृथ्वी की जो वायुमंडल है उसमें एक लेयर पाई जाती है ओजोन की, ये ऑक्सीजन के तीन अणुओं से मिलकर बनी होती है। तो इससे क्या हुआ है, sansadhanon का अधिक मात्रा में प्रयोग करने से ओजोन परत है उसको भी हानि है। अगर ओजोन परत जो है इसी प्रकार से हाँ मतलब टूटती रहेगी या फटती रहेगी, इसमें छेद होता रहेगा, तो क्या होगा, जो सूरज से जो पराबैंगनी किरणें आती है वो जो है धरती पर आसानी से आ जाएगी और धरती पर आसानी से आने के कारण इससे जो है जीवों में कैंसर हो जाएगा। और ये कैंसर कौन सा होगा, स्किन कैंसर होगा, ठीक है। तो इससे क्या हुआ है, अत्यधिक अंधाधुंध प्रयोग करने के कारण ओजोन परत में क्या हुआ है, नुकसान हुआ है। ओजोन परत को नुकसान पहुंचाने के कौन से कारक होते हैं, जिसको क्लोरोफ्लोरोकार्बन के नाम से हम जानते हैं। ये इसका प्रयोग एसी में, फ्रिज में आदि में किया जाता है। प्रदूषण में भी वृद्धि है, किसमें वृद्धि है, प्रदूषण में भी वृद्धि है। हमारे Sansadhan तो है, हमारे पास बहुत सारे Sansadhan हैं, लेकिन हमने इनका अंधाधुंध प्रयोग करा है, बिना सोचे समझे इसका प्रयोग करा है, जिसकी वजह से क्या हुआ है, प्रदूषण भी बढ़ा है। और भूमि निम्नीकरण आदि है। भूमि निम्नीकरण मतलब भूमि की जो उपजाऊपन है तो वो कम हुआ है, मृदा अपरदन बढ़ा है, तो बहुत सारे जो है भूमि की जो उपयोगिता है उसमें कमी आई है, तो इसी को बोला गया भूमि निम्नीकरण। किसकी वजह से, ये हमने sansadhanon का जो अंधाधुंध प्रयोग करा उसकी वजह से जो कमी आई है वो है, या उससे संबंधित समस्या है। मानव जीवन की गुणवत्ता और विश्व शांति बनाए रखने के लिए sansadhanon का समाज में न्याय संगत बंटवारा होना जरूरी है। क्या कहा है, मानव के जीवन में गुणवत्ता गुणवत्ता लाने के लिए, यानी कि मानव का जो जीवन है आ, सही या जीवन जीने योग्य बनाने के लिए या शांति में जीवन बनाए जाने बनाए रखने के लिए sansadhanon का न्याय संगत बंटवारा किया जाना जरूरी है। कुछ ही व्यक्तियों तथा देशों द्वारा sansadhanon का वर्तमान दोहन जारी रहता है। क्या कह रहा है, विश्व में कुछ देश हैं या किसी भी देश में कुछ व्यक्ति हैं जो sansadhanon का लगातार क्या कर रहे हैं, दोहन कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, दोहन। अभी दोहन का मतलब क्या है, दोहन का मतलब है ज़मीन से खोद कर ज़मीन से निकाल रहे हैं, ठीक है, और उनके हाथों में लगातार इकट्ठा होता जा रहा है, उसकी उसका वो क्या कर रहे हैं, प्रयोग कर रहे हैं। तो हमारी भविष्य, पृथ्वी का भविष्य खतरे में पड़ सकता है। क्या कह रहा है कि कुछ ही व्यक्तियों, कुछ ही देशों के हाथों में जो है सारे Sansadhan मौजूद हैं, वो उनका लगातार दोहन कर रहे हैं, जिससे हमारी पृथ्वी का जो भविष्य है वो क्या पड़ रहा है, खतरे में पड़ रहा है। क्योंकि पृथ्वी का भविष्य कैसे खतरे में पड़ रहा है, क्योंकि देखो जब लोग नहीं होंगे या जीव नहीं होंगे पृथ्वी पे तो उसको क्या फ़ायदा रह जाएगा पृथ्वी का। तो क्या हो रहा है कि अत्यधिक मात्रा में प्रदूषण बढ़ रहा है, तो प्रदूषण की वजह से भी जो है पृथ्वी का जो भविष्य है वो क्या खतरे में पड़ गया है। इसलिए हर तरह के जीवन का अस्तित्व बनाए रखने के लिए sansadhanon के उपयोग की योजना बनानी जरूरी है। क्या कहना है कि अगर हमें जीवन के अस्तित्व को बनाए रखना है, किसके अस्तित्व को, जीवन को के अस्तित्व को बनाए रखना है, यानी कि पृथ्वी पर जीवन को बनाए रखना है, तो हमें sansadhanon का बड़ी सोच समझ कर यूज़ करना है, यानी कि उनका इस्तेमाल करने के लिए हमें क्या बनानी पड़ेगी, योजना बनानी पड़ेगी।
अब सतत सतत अस्तित्व सही अर्थ में सतत पोषणीय Vikas का ही एक हिस्सा है। क्या करा है? सतत अस्तित्व सही अर्थ में सतत पोषणीय Vikas का क्या है? एक हिस्सा है। सबसे पहले देखते हैं सतत पोषणीय Vikas है क्या, ये किस बवाल का नाम है। सतत पोषणीय Vikas या सतत पोषणीय आर्थिक Vikas का अर्थ ये होता है कि हम sansadhanon का इस प्रकार से प्रयोग करें कि ना तो पर्यावरण को नुकसान हो और ना ही आने वाली भावी पीढ़ी, भावी पीढ़ी मैंने भविष्य की जो पीढ़ी है, जो हमारी जनरेशन है, उनके हितों को कोई नुकसान पहुंचे। क्या कह रहा है कि हमें sansadhanon का इस प्रकार से प्रयोग करना चाहिए या Vikas करना चाहिए या पर्यावरण को, को बिना नुकसान पहुंचाए sansadhanon का प्रयोग करना चाहिए ताकि भविष्य की पीढ़ियों की आवश्यकता की अवहेलना ना हो। यानी कि जैसे कि हम पेट्रोल है, पेट्रोल का हम अंधाधुंध प्रयोग करते रहेंगे तो एक दिन ऐसा आएगा कि वो पेट्रोल ख़त्म हो जाएगा, और ख़त्म हो जाएगा तो हमारी आने वाली जो पीढ़ी है, यानी भविष्य की जो पीढ़ी है, वो नहीं देख पाएगी किसको, पेट्रोल। और अगर हम इसका अंधाधुंध प्रयोग करते हैं तो उससे क्या होगा, पर्यावरण प्रदूषण भी होगा। ठीक है, अब आगे आता है रियो डी जेनेरो पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे। जून उन्नीस सौ बानवे सौ से अधिक राष्ट्र अध्यक्ष ब्राज़ील के शहर रियो डी जेनेरो में प्रथम राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन में एकत्रित होते हैं। क्या करा है, एकत्रित है। उन्नीस सौ बानवे का साल होता है। उन्नीस सौ बानवे के साल में सौ, लगभग सौ देशों से अधिक जो देशों के जो राष्ट्र अध्यक्ष है, यानी कि जो उस देश में सबसे बड़ा होता है, वो ब्राज़ील के शहर जिसका नाम रियो डी जेनेरो है वहाँ पर मिलते हैं। और ये क्या है, पहला पृथ्वी पहला पृथ्वी सम्मेलन था, पहला पृथ्वी अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन था। अंतर्राष्ट्रीय का मतलब क्या हो गया, जहाँ पर बहुत सारे देश, दो या दो से अधिक देश मिलते हैं उसको अंतर्राष्ट्रीय बोल देते हैं। तो पहला पृथ्वी सम्मेलन था। सम्मेलन का आयोजन विश्व स्तर पर उभरते पर्यावरण संरक्षण, यानी कि जो पर्यावरण को किस प्रकार किस प्रकार बचाया जाए, सामाजिक आर्थिक Vikas की समस्याओं को हल ढूंढने के लिए किया गया था। क्या, सामाजिक आर्थिक Vikas की समस्याओं को समस्याओं का जो हल है उसको ढूंढने के लिए किया गया था। क्या, पृथ्वी सम्मेलन, जो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, जिसमें सौ देशों के राष्ट्राध्यक्षों ने भाग लिया था। अब जो जो सम्मेलन में जो नेता नेता मौजूद थे, उन्होंने भूमंडलीय जलवायु परिवर्तन और जैविक विविधता पर एक घोषणा पत्र पर क्या करे, हस्ताक्षर किए थे। रियो सम्मेलन में भूमंडलीय वन सिद्धांतों पर सहमति जताई गई और 21वीं शताब्दी में सतत पोषण Vikas के लिए एजेंडा 21 को स्वीकृति दे दी गई। किसको, एजेंडा 21 को स्वीकृति दे दी गई। अब ये एजेंडा 21 क्या है? यह एक घोषणा है। एजेंडा 21 क्या है? एक घोषणा, जिसे उन्नीस सौ बानवे में ब्राज़ील के शहर में रियो डी जेनेरियो में, किसमें, रियो डी जेनेरो में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण और Vikas सम्मेलन के तत्वाधान में राष्ट्र अध्यक्षों द्वारा स्वीकार किया गया था। तो ये एक घोषणा थी जिसे उन्नीस सौ बानवे में रियो डी रियो डी जेनेरियो सम्मेलन, जो कि कहाँ पर होता है, जेन उसमें होता है, जेन ब्राज़ील में होता है, ठीक है, उसमें सभी लोगों ने क्या करते हैं, इसको स्वीकार किया था, उस पर क्या करते हैं, हस्ताक्षर करते हैं।
इसका उद्देश्य क्या है? भूमंडलीय सतत पोषण Vikas हासिल करना, यानी कि हमें Vikas करना है और इस प्रकार से Vikas करना है कि आने वाली जो भावी पीढ़ी है उसके हितों को कोई नुकसान ना पहुंचे। यह एक क्या कार्यसूची है, इसमें क्या दिए गए, कुछ कार्य दिए गए हैं जिस प्रकार से हम उन कार्यों को करना है, जिसका उद्देश्य समान हितों, पारस्परिक आवश्यकताओं और सम्मिलित जिम्मेदारियों के अनुसार विश्व सहयोग के द्वारा पर्यावरणीय क्षति, यानी कि जो पर्यावरण को जो नुकसान पहुंचता है वो, गरीबी, रोगों से निपटारा करना है। किससे निपटारा करना है? एक तो पर्यावरण को क्षति ना पहुंचे उससे, दूसरा किसका सॉल्यूशन निकालना है? गरीबी का, तीसरा क्या करना है? रोगों से निपटारा। इसका उद्देश्य रखा गया था। एजेंडा 21 का मुख्य उद्देश्य यह है कि प्रत्येक स्थानीय निकाय अपना स्थानीय एजेंडा 21 तैयार करे। यानी कि इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, जो हर एक देश है, जो 100 से अधिक देश अधिक देशों ने भाग लिया था, वो सभी देश अपना एक एजेंडा 21 तैयार करे। अब आता है Sansadhan niyojan. Sansadhan niyojan जैसा कि हम सभी जानते हैं, Sansadhan niyojan का मतलब होता है sansadhanon का एक योजना के अनुसार प्रयोग करना, ठीक है। अब sansadhanon के विवेकपूर्ण उपयोग के लिए नियोजन एक सर्व सर्वमान्य रणनीति है। इसलिए भारत जैसे देश में जहां sansadhanon की उपलब्धता बहुत अधिक विविधता है, यानी कि भारत में जो है Sansadhan क्या है, बहुत अधिक विविध विविध तरीके से पाए जाते हैं, यानी कि कहीं पर ज़्यादा पाए जाते पाए जाते हैं तो कहीं पर कम पाए जाते हैं, कहीं पर पाए जाते हैं तो कहीं पर बिल्कुल भी नहीं पाए जाते, ठीक है। तो यहाँ ऐसे प्रदेश भी मौजूद है जहाँ एक तरह के sansadhanon की तो बहुत अधिक मात्रा है, वहीं दूसरी तरह के sansadhanon की कमी भी है उस जगह पर। कुछ प्रदेश ऐसे भी हैं जो sansadhanon की उपलब्धता के संदर्भ में आत्मनिर्भर है, यानी कि वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा क्या है, Sansadhan मौजूद है। और कुछ प्रदेश या कुछ जगह या कुछ राज्य ऐसे भी हैं जहाँ sansadhanon की बहुत क्या है, कमी है। अब बोला कि उदाहरण के तौर पर बताया कि भाई झारखंड हो गया, मध्य प्रदेश हो गया और छत्तीसगढ़, यहाँ पर खनिजों और कोयले की बहुत अधिक भंडार है। वहीं हम दूसरी तरफ जाते हैं अरुणाचल प्रदेश की तरफ, यानी कि जो पूर्वी उत्तर हाँ पूर्वी के जो राज्य हैं वहाँ पर जल Sansadhan बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, लेकिन मूल Vikas की वहाँ पर क्या है, कमी है। किसकी कमी है? मूल Vikas की, जो धरातल पर जो Vikas होना चाहिए उस उस Vikas की वहाँ पर क्या है, कमी है। अब बोला कि राजस्थान राजस्थान में पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा बहुत अधिक मात्रा में है, लेकिन वहाँ पर जल की कमी है। वहीं लद्दाख की बात कर रहा है कि लद्दाख का जो शीत मरुस्थल देश के अन्य भागों से अलग अलग थलग पड़ता है। यह प्रदेश सांस्कृतिक विरासत का क्या है, धनी है, लेकिन जहाँ जल, आधारभूत अवसंरचना तथा कुछ महत्वपूर्ण खनिजों की कमी है, इसलिए राष्ट्रीय, प्रांतीय, प्रादेशिक और स्थानीय स्तर पर संतुलित Sansadhan niyojan की आवश्यकता है। किसकी आवश्यकता है? संतुलित Sansadhan की नियोजन की आवश्यकता है, यानी कि sansadhanon का जो है किस प्रकार से प्रयोग किया जाए इसकी आवश्यकता है, या sansadhanon को sansadhanon के नियोजन की आवश्यकता है, यानी कि योजना की आवश्यकता है। अब देखो क्वेश्चन उठता है कि हमें sansadhanon के niyojan की आवश्यकता क्यों है, यानी कि sansadhanon का प्रयोग किस प्रकार से किया जाए, ऐसी योजना बनाने की जरूरत क्यों पड़ती है हमें। नंबर एक बोला गया कि अधिकतर सीमित। हमारे देश में जो Sansadhan पाए जाते हैं उनमें अधिकतर Sansadhan ऐसे हैं जो सीमित हैं, यानी कि एक दिन बाद क्या हो जाएंगे, वो समाप्त हो जाएंगे। दूसरा आता है वितरण असमान। जैसे कि अभी हमने देखा था कि Sansadhan कई जगह पर तो अधिक मात्रा में है तो कई जगह पर कम मात्रा में, तो इन ये क्या है, इनका जो वितरण है वो क्या है, असमान है। ठीक है, जगह जगह पर अलग अलग मात्रा में उपलब्ध होते हैं। पर्यावरण प्रदूषण, sansadhanon का हम अगर अंधाधुंध प्रयोग करते हैं तो इससे क्या होगा, इससे जो है पर्यावरण में वृद्धि होगी, जैसा कि अभी हमने बताया था पर्यावरण में वृद्धि होगी, साथ ही साथ जो है ग्लोबलाइजेशन बढ़ेगा, यानी कि भूतापीय तापमान भी बढ़ जाएगा। इससे जो है उसके भी क्या कहते हैं ओजोन परत का जो क्षय है उसको भी बढ़ावा मिलेगा। प्राकृतिक Sansadhan विकसित करने के लिए चौथा पार्ट क्या बोला गया है, प्राकृतिक Sansadhan विकसित करने के लिए भी हमें sansadhanon का योजनापूर्ण तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए, यानी कि Sansadhan के प्रति हमें क्या बनाना चाहिए, niyojan, यानी कि योजना बनानी चाहिए। हमें sansadhanon का, sansadhanon के प्रति niyojan इसलिए बनाना चाहिए या योजना इसलिए बनानी चाहिए sansadhanon के लिए, ताकि आने वाली पीढ़ी जो हमारी भविष्य की पीढ़ी है वो भी इन चीज़ों को देख सके और उनका प्रयोग कर सके और उनके मन में किसी प्रकार का मलाल ना रहे वर्तमान पीढ़ी के लिए। कहीं ऐसा ना हो कि हम अपने sansadhanon को इतना प्रयोग अंधाधुंध कर लें कि वो आने वाली पीढ़ी के लिए बचे ही ना और आने वाली पीढ़ी हमें क्या दे, गाली दे। समान Vikas के लिए, किसके लिए, किसी भी देश में समान Vikas के लिए ज़रूरी है कि वहाँ जो उपलब्ध Sansadhan है उनका प्रयोग योजना के अनुसार किया जाए, ताकि प्रदेश में यानी कि देश के अंदर सभी राज्यों में Vikas समान रूप से हो सके। ठीक है, अब इसकी हम बात करते हैं आगे, भारत में niyojan। तो भारत में जो niyojan है इसको हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आ गया होगा। प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। धन्यवाद।